अपने start-up terminology के बारे में जरूर सुना हुआ जैसे कि unicorn start-up unicorn start-ups वो start-ups होते हैं जिनकी valuation एक billion dollars तक touch कर जाती है ऐसे start-ups usually hype पर बहुत चलते हैं और अक्सर loss making होते हैं जैसे कि paytm या zomato लेकिन क्या आप जानते हैं cockroach start-ups के बारे में यह term उन start-ups के लिए दी जाती है जिनका मकसद होता है market share को expand करना अपने बल से profit कमाना ताकि investors के पैसे पर rely ना करना पड़े हाँ पर start-up को चलता रहने के लिए unicorn start-ups के comparison में cockroach start-ups बड़े robust होते हैं market की condition अगर अच्छी नहीं भी चल रही तो यह survive कर पाते हैं और इनका नाम cockroach start-ups इसलिए दिया गया है क्योंकि एक cockroach के अगर अब सर काट भी दो उसके बाद भी वो एक हफते तक बिना सर के बिना खाने के पानी के जिन्दा रह सकता है तो economy की हालत बहुत बुरी भी चली जाए cockroach start-ups उसे sustain कर सकते हैं और अपने profits बनाये रख सकते हैं